राहुल विधि से प्यार करता था, लेकिन उनकी शादी के सब खिलाफ थे, इसलिए दोनों ने कोर्ट मैरिज कर ली। जब दोनों ने वरमाला डाले हुए घर में प्रवेश किया तो राहुल की माँ सुशीला ज़ोर से चिल्लाई और बोली,
अरे ये क्या बेटा, तूने इस करमजली से शादी कर ली?
हाँ माँ, मैंने विधि से शादी कर ली है और अब ये इसी घर में रहेगी।
माँ जी, जो हुआ उसे भूल जाइए, आज से मैं आपकी बहू हूँ। पाखी, देख तो आकर, तेरा भाई दुल्हन ले आया है। न दान, न दहेज, न मंडप, न बारात। मैं समाज में क्या मुँह दिखाऊँगी? हाय। अरे भैया, भाभी तो बहुत सुंदर है। आओ भाभी, घर के अंदर आओ, बाहर क्यों खड़ी हो? और माँ, आप भी अब चुप करो, अब ये इस घर की इज़्ज़त है।
सुशीला जल भुनकर अंदर चली जाती है और पाखी विधि का हाथ पकड़कर अंदर ले जाती है। रात में सुशीला नई नवेली दुल्हन को खाना भी नहीं देती और गुस्से के मारे राहुल के पिताजी से कहती है,
राहुल ने तो हमारी नाक कटवा दी, अब सुबह होगी, सब लोग पूछेंगे तो मैं क्या बताऊँगी?
राहुल के पिताजी बोले,
अरे भगवान, क्यों अपना खून जला रही हो? अब हम कुछ नहीं कर सकते। अगर बहू ने पुलिस में रिपोर्ट कर दी तो लेने के देने पड़ जाएँगे।
सुशीला ने पाखी को आवाज़ दी और बोली,
पाखी, खाना दे दे उसे।
और फिर डर के मारे चुप कर सो गई। सुबह विधि की पहली रसोई थी। उसने बड़े मन से खीर बनाई और रूठी हुई सास को मनाते हुए बोली,
माँ जी, खीर खा लो। तेरे हाथ की खीर तो क्या, पानी भी ना पीऊं मैं।
सुशीला गुस्से में बोली, और वह वहाँ से बिना खीर खाए उठकर चली गई।
अरे क्यों उसके पीछे पड़ी हो? खा भी लो, बहुत स्वादिष्ट बनाई है और आज उसकी मुँह दिखाई की रस्म भी कर दो। कम से कम मोहल्ले में पता तो चले कि हमारे घर बहू आई है। और सुनो, उन्होंने कोर्ट से शादी करी है। अगर बहू ने कोई गलत कदम उठाया तो हम दोनों को जेल हो जाएगी।
सुशीला बेचारी क्या कहती, बहू को अपनाने के सिवा उसके पास कोई रास्ता भी तो नहीं था। उसने विधि से कहा,
बहू, तैयार हो जा, मोहल्ले की औरतें मुँह दिखाई के लिए आ रही हैं।
विधि ने अपनी मर्ज़ी से शादी की थी, इसलिए उसके पास पहने हुए कपड़ों के अलावा कोई दूसरे कपड़े भी नहीं थे। सुशीला ने उससे कहा,
लो बहू, मेरी ये साड़ी पहन लो, तुम मायके से तो कुछ लाई नहीं। पर माँ जी, ये तो पुरानी साड़ी है, मुँह दिखाई पर क्या मैं ये साड़ी पहनूँगी?
मेरा बेटा अगर मेरी मर्ज़ी से शादी करता तो उसकी बहू को गहनों और कपड़ों से तोल देती। मैंने कोई दुकान नहीं कर रखी है। हाँ।
विधि ने आँखें नीचे झुका ली। उसकी आँखों में आँसू थे। पाखी ने उन दोनों की सारी बातें सुन ली थी और विधि के लिए उसने एक अपनी अच्छी सी ड्रेस देते हुए कहा,
भाभी, आप चिंता मत करो, ये पहन लो।
विधि खुश होकर बोली,
thank you दीदी, आप बहुत अच्छी हो, आप मुझे समझती हो।
मुँह दिखाई हो गई। सबने विधि की सुंदरता की तारीफ़ करी। धीरे धीरे विधि अपना घर संभालने लगी। कुछ दिनों बाद पाखी की भी शादी हो गई। अब सुशीला को रोकने वाला कोई नहीं था। वह रोज रोज विधि को परेशान करने के तरीके सोचने लगी।
मैं तो इसे भगा तो नहीं सकती, पर क्यों ना ऐसा करूँ कि ये खुद ही घर छोड़कर भाग जाए।
सुशीला विधि से बोली,
बहू, जरा मेरे पैर दबा तो, बहुत दर्द हो रहा है। आती हूँ माँ जी, बस रसोई के थोड़े बर्तन और मांज दूँ। बहू, एक कप चाय भी बना लाना। लाती हूँ माँ जी।
सुशीला दिन भर उससे सारे काम कराती और रात होने से पहले ही दर्द होने का नाटक करने लगती। उसके बाद विधि को सुशीला के घंटों तक पैर दबाने पड़ते। सुशीला विधि से कहती,
बहू, आटा घर की चक्की पर ही पीस लिया करो, बाहर के आटे में मिलावट होती है। हाँ।
कई बार उसके दूध में पानी मिला देती, सब्ज़ी में नमक डाल देती।
माँ जी, ये दूध वाला कितना पानी मिला कर देता है, आप इससे कुछ कहती क्यों नहीं? दस साल से दूध पी रहे हैं बहू, मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम ही दूध पीकर पानी मिला देती हो इसमें। ये क्या कह रही है माँ जी, मैंने ये सब नहीं सीखा। अरे अरे, मैं तो भूल गई, तूने तो बस इश्क लड़ाकर लड़कों को फंसाना सीखा था। हाँ।
विधि बेचारी रोती हुई अपने कमरे में चली गई और अपनी गलती पर पश्चाताप करने लगी। पूरे दिन वह काम करके थक जाती और सुशीला तो उसे एक पल के लिए भी बैठने नहीं देती थी। एक बार तो इतनी हद हो गई कि सुशीला ने विधि के काजल में मिर्च और क्रीम में शैम्पू मिला दिया। अब तो पानी सिर के ऊपर जा चुका था। विधि ने राहुल से कहा,
राहुल, मैं इस घर में एक दिन भी और नहीं रह सकती।
देखो विधि, माँ यही तो चाहती हैं कि तुम घर छोड़कर चली जाओ, तुम्हें एडजस्ट करना पड़ेगा।
एक दिन विधि को तेज बुखार हो गया। वह लेटी हुई थी कि तभी सुशीला ने आवाज़ दी।
महारानी, सोती रहोगी क्या? काम करने को तुम्हारे बाप ने नौकर नहीं भेजे हैं। हाँ।
विधि ने कहा,
माँ जी, मुझे बुखार है, सिर भी दर्द से फट रहा है।
इस पर सुशीला गुस्से से बोली,
नाटक करने की ज़रूरत नहीं है, मन नहीं है तो बता दे। अब बुढ़ापे में भी मुझे ही काम करना पड़ेगा। हे भगवान, अब ये दिन ही देखने बाकी थे। हाय।
अब तो विधि से नहीं रहा गया और वो रोने लगी। उसे अपनी माँ की याद आ गई।
मुझे कुछ भी होता था तो माँ बिस्तर से नहीं उठने देती थी। मैंने माँ का दिल दुखाया है ना, ये मुझे उसी की सजा मिल रही है।
फिर विधि ने सोचा कि ऐसे कब तक चलेगा। उसने पाखी को फोन मिलाया और उसको सारी बातें बताईं। पाखी विधि से बोली,
भाभी आप चिंता मत करना, अब देखना मैं क्या करती हूँ। जरा माँ को फोन दो। हेलो हेलो माँ, माँ मुझे इस घर में अब और नहीं रहना। पर क्या हुआ पाखी? माँ पूरे दिन काम में लगी रहती हूँ, कमर दर्द से फटी जाती है और रात के ग्यारह बजे तक सास पैर दबवाती है। मैं आ रही हूँ माँ, बस।
इससे पहले कि सुशीला कुछ कहती, पाखी ने फोन काट दिया। पाखी ने सारी योजना अपने पति अमन को समझाई और अपने मायके आ गई।
ये क्या दामाद जी, आपने मेरी बेटी की क्या हालत बना दी है?
कैसी हालत है माँ जी? खा खा कर मोटी हो गई है, दूध खुद पी जाती है और उसमें पानी मिलाकर मेरी माँ को दे देती है।
अरे ऐसे कैसे, तुम कुछ भी कहोगे और मैं मान लूँगी? माँ मैं पूरे दिन नौकरों की तरह काम करती हूँ, चक्की से आटा पीसती हूँ और रात में इनकी माँ के घंटों पैर दबाती हूँ। फिर भी ये लोग मेरे मायके वालों को ताना ही देते रहते हैं।
सुशीला को लगा कि जैसा उसने किया उसकी बेटी के साथ उसके ससुराल में वैसा ही हो रहा है। विधि अंदर लेटी हुई सारी बातें सुनकर मुस्कुरा रही थी। वह जान गई थी कि पाखी और अमन ये सब नाटक कर रहे हैं।
क्या चक्की भी पिसवाते हैं? देखो माँ, मेरे हाथों में छाले।
सुशीला की आंखों में आंसू आ गए और वह बोली,
दामाद जी अब पाखी तुम्हारे साथ नहीं जाएगी, वो इंसान है, मशीन नहीं।
क्यों माँ जी, बेटी पर बात आई तो रो पड़ी। आपकी बहू भी तो ये सारे काम करती है, उसने आपसे कभी कोई शिकायत की?
सुशीला समझ चुकी थी कि पाखी के साथ बिल्कुल वैसा ही हो रहा है जैसा वह अपनी बहू विधि के साथ करती है। वह आंखों में आंसू लिए विधि के पास गई और उससे माफी मांगने लगी। सुशीला विधि से बोली,
बेटी मुझे माफ कर दो, मैं भूल गई थी कि हमारी बहू भी किसी की बेटी है। जरा अपने हाथ दिखा दो, क्या उनमें भी छाले पड़े हैं?
सुशीला ने विधि के हाथ चूम लिए। अमन हंसते हुए अपनी सास सुशीला से बोला,
माँ जी, हम सिर्फ आपको इसी बात का एहसास कराना चाहते थे। पाखी अपने घर में बहुत खुश है।
माँ जी, आप जो कहोगी मैं वो करूँगी। मेरी माँ मुझसे नाराज है, लेकिन आप मत होना।
सुशीला ने विधि को गले से लगा लिया और कहा,
आज से मैं तेरी सास नहीं माँ हूँ। पाखी ने मेरी आंखें खोल दी।